नमस्कार दोस्तों, इस video में हम बात करेंगे इनकम टैक्स भर्ती 2024 के बारे में। जी हां दोस्तों, इनकम टैक्स की तरफ से निकाली गई लेटेस्ट वैकेंसीज की अपडेट के बारे में इस video में हम बात करेंगे। सो video को लाइक जरूर देखिएगा, क्योंकि दोस्तों इस video में हम जानेंगे कि यहां पर आपकी एज लिमिट क्या रखी जाएगी, आपका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या रखा जाएगा, कब से कब तक आप इस भर्ती के लिए अपना ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट कर सकते हैं एंड आपको यहां पर पर मंथ पे स्केल कितना प्रोवाइड किया जाएगा। इन सभी टॉपिक के बारे में इस video में हम बात करेंगे। सो video को लाइक जरूर देखिएगा। साथ ही में दोस्तों video में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को SUBSCRIBE जरूर कर लें और घंटे के बटन को जरूर दबा लें ताकि इसी तरीके की लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब्स की इंफॉर्मेशन आपको सबसे पहले मिल सके। सो चलिए फ्रेंड्स, बात करते हैं income tax recruitment 2024 के वैकेंसीज के ओवरव्यू के बारे में। तो देखिए दोस्तों, आपका जो नेम ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन रहेगा ये इनकम टैक्स डिपार्टमेंट आयकर विभाग रहेगा। income tax department की तरफ से आपकी इन वैकेंसीज को ऑर्गेनाइज करवाया जाएगा। नेम ऑफ द पोस्ट के बारे में बात करें तो इंस्पेक्टर ऑफ इनकम टैक्स पद के लिए आपको ये वैकेंसीज देखने को मिल जाएंगे। साथ ही में इनकम टैक्स ऑफिसर आईटीओ के पद पर भी आपको वैकेंसीज देखने को मिलेंगे and tax assistant PS cadre, AO cadre, group C और स्टेनोग्राफर ग्रेड सेकंड पद के लिए भी आपको वैकेंसीज यहां पर देखने को मिल सकती है। Notice server, LDC, executive assistant, driver और मल्टीटास्किंग स्टाफ एमटीएस पद के लिए भी वैकेंसीज आपको यहां पर देखने को मिल जाएंगे। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज के बारे में बात करें तो 20,750 पदों पर आपको एक्सपेक्टेड वैकेंसीज यहां पर देखने को मिलेंगे। एंड अप्लाइंग मोड आपका ऑनलाइन रहेगा, आप इस भर्ती के लिए ऑनलाइन आवेदन कर पाएंगे। जॉब लोकेशन आपकी ऑल ओवर इंडिया रहेगी। ऑल ओवर इंडिया में आपको कहीं पर भी ये जॉब प्रोवाइड की जा सकती है। एग्जाम मोड आपका ऑनलाइन रहेगा, आप इस भर्ती के लिए ऑनलाइन एग्जाम दे पाएंगे। एंड ऑफिशियल वेबसाइट आपकी income tax India dot G O V dot in रहेगी, जिस पर जाकर के आप इस भर्ती से संबंधित सारी अपडेट ले सकते हैं। बात करते हैं दोस्तों income tax recruitment के एलिजिबिलिटी क्राइटेरियाज के बारे में। तो देखिए दोस्तों, यहां पर आप चेक कर सकते हैं आपकी जो एज लिमिट यहां पर रखी जाएगी, इसमें दोस्तों मिनिमम एज आपकी 18 और 20 साल रखी गई है। सो पोस्ट के हिसाब से आपकी एज को यहां पर डिवाइड किया जाएगा। मैक्सिमम यहां पर 30 से 45 साल तक के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। इंस्पेक्टर ऑफ इनकम टैक्स पद के लिए 18 से 30 साल तक के कैंडिडेट आवेदन कर पाएंगे। टैक्स असिस्टेंट एंड स्टेनोग्राफर पद के लिए 18 से 27 साल तक के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। एससी एसटी कैटेगरी को 5 साल की एज में छूट मिलने वाली है। ओबीसी कैंडिडेट को 3 साल की गवर्नमेंट रूल्स के अनुसार एज में छूट दी जाएगी। साथ ही में अगर आप पीडब्ल्यूडी कैटेगरी के कैंडिडेट हैं तो जनरल एंड ईडब्ल्यूएस कैटेगरी को 10 साल की, ओबीसी कैटेगरी को 13 साल की एंड एससी एसटी कैटेगरी को 15 साल की एज में छूट प्रोवाइड की जाएगी। एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट के लिए भी यहां पर एज रिलैक्सेशन आपको देखने को मिल जाएंगे। एंड इसी के साथ में दोस्तों अगर बात करें यहां पर एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के बारे में, तो देखिए दोस्तों यहां पर आप चेक कर सकते हैं कि जो भी कैंडिडेट अपना टेंथ और ट्वेल्थ क्लास पास कर चुका है वो कैंडिडेट इस भर्ती के लिए आवेदन कर सकते हैं। जिन भी कैंडिडेट ने अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट किया हुआ है वो भी कैंडिडेट इस भर्ती के लिए आवेदन कर पाएंगे। एंड एप्लीकेशन फीस के बारे में बात करें तो जनरल एंड ओबीसी कैटेगरी को पांच सौ रुपए एंड एससी एसटी और पीएच कैटेगरी कैंडिडेट को सौ रुपए एप्लीकेशन फीस जमा करवानी होगी। बात करते हैं दोस्तों सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में, तो देखिए सबसे पहले आपका रिटन एग्जाम कंडक्ट करवाया जाएगा, इसके बाद में आपका स्किल टेस्ट रहेगा, then आपका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन और मेडिकल एग्जामिनेशन आपको देखने को मिल जाएगा। फाइनल आपका यहाँ पर इंटरव्यू कंडक्ट करवाया जाएगा। सो ये कुछ स्टेप रहेंगे जिनके आधार पर आपको फाइनल सिलेक्शन मिलने वाला है। बात करते हैं दोस्तों पे स्केल के बारे में, जो आपको यहाँ पर सैलरी दी जाएगी इसकी अपडेट के बारे में। तो देखिए आपको जो सैलरी यहाँ पर दी जाएगी इसमें इंस्पेक्टर ऑफ इनकम टैक्स पद के लिए चौवालीस हजार नौ सौ रुपए आपको पर मंथ सैलरी यहाँ पर मिलने वाली है। टैक्स असिस्टेंट पद के लिए पच्चीस हजार पांच सौ रुपए और मल्टीटास्किंग स्टाफ पद के लिए उन्नीस हजार रुपए सैलरी आपको यहाँ पर दी जाएगी। स्टेनोग्राफर ग्रेड सेकंड पद के लिए बीस हजार दो सौ रुपए आपको यहाँ पर काफी अच्छी खासी सैलरी मिलने वाली है। बात करते हैं दोस्तों income tax recruitment के लिए आपका जो एग्जाम पैटर्न रहेगा, तो देखिए MTS tax assistant inspector of income tax पद के लिए जो आपका सिलेबस यहाँ पर रहने वाला है, इसमें जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग से तीस क्वेश्चन साठ नंबर के पूछे जाएंगे। क्वांटिटी एप्टीट्यूड से भी तीस क्वेश्चन साठ नंबर के आपको देखने को मिल जाएंगे। जनरल अवेयरनेस से पच्चीस क्वेश्चन पचास नंबर के रहेंगे एंड इंग्लिश लैंग्वेज से आपके तीस क्वेश्चन साठ नंबर के रहेंगे और कंप्यूटर नॉलेज आपका यहाँ पर दस क्वेश्चन बीस नंबर के पूछे जाएंगे। टोटल एक सौ पच्चीस क्वेश्चन रहेंगे, दो सौ पचास नंबर का आपका पेपर यहां पर होने वाला है। एंड दोस्तों इसी के साथ में बात करते हैं how to apply के बारे में कि किस तरीके से आप income tax recruitment के लिए अपना ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट कर सकते हैं। तो देखिए दोस्तों यहां पर आपको कुछ स्टेप्स प्रोवाइड किए गए हैं, आप इन स्टेप्स को फॉलो करके इजीली अपना ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म घर बैठ करके अपने मोबाइल के माध्यम से सबमिट कर सकते हैं। सो अगर आपको अपना ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट करने में किसी भी प्रकार के प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता है तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में नेक्स्ट वीडियो के लिए मैसेज कर सकते हैं। मैं आपके लिए जल्दी से एक नई वीडियो लेकर के आ जाऊंगा जिसमें आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आप अपना ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म घर बैठ करके अपने मोबाइल के माध्यम से सबमिट कर सकते हैं। सो उसके लिए सबसे पहले आपको चैनल को SUBSCRIBE कर लेना है, घंटी के बटन को जरूर दबा लेना है ताकि जब भी मैं आपके लिए वो वीडियो अपलोड करूं तो उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। बात करते हैं दोस्तों इंपोर्टेंट डेट के बारे में, तो देखिए आपका जो Official Notification है ये दोस्तों April 2024 में आपको देखने को मिल सकता है। मतलब कि दोस्तों आप जो है April 2024 में अपना ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट कर पाएंगे और आपके जो एडमिट कार्ड रहेंगे ये एग्जामिनेशन से जो है दस से पंद्रह दिन पहले आपको देखने को मिल जाएंगे। एंड इन भर्ती से संबंधित अगर कोई भी नई अपडेट निकल करके आती है तो उसकी इंफॉर्मेशन आपको हमारे ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर देखने को मिल जाएगी। सो चैनल को SUBSCRIBE जरूर कर लें। इंपोर्टेंट लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे जहां से आप इस भर्ती के लिए इसका Official Notification डाउनलोड कर पाएंगे, साथ ही में इस भर्ती के लिए अपना ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट कर पाएंगे। उम्मीद करता हूं दोस्तों ये video आप सभी को पसंद आई होगी। video कैसी लगी है नीचे कमेंट करके जरूर बताना। video पसंद आई है तो लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो SUBSCRIBE जरूर कर ले और घंटी के बटन को जरूर दबा ले ताकि इसी तरीके की लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब्स की इंफॉर्मेशन आपको सबसे पहले मिल सके। सो चलिए फ्रेंड्स इस video में सिर्फ इतना ही, मिलता है अगली video में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय, जय हिंद दोस्तों।